हेलो फ्रेंट्स, बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल है कि C-U-C-E-T है गया? या फिर इसके खारण 12K परसेंटेज का वेटीज कम तो नहीं हो जाएगा? या फिर DU जैसे बिग उनिवस्टीज में एगनिशन कैसे मिलेगा? लाट्टो नो, लाट्टो डिसकॉश और मैं हूँ आपका दोश शिविंद राजपूर चलिए शुरू करते हैं New Education Policy में एक Higher Education के लिए बहुत बड़ा चैन स्पेसिफाई किया गया था कि जितनी ये उनिवस्टीज हैं आने वाले टाइम पे एक Common Entrance Test कंड़क्ट करवाएंगी इस Common Entrance Test के तहती स्टुडेंट्स का सेलेक्शन उनिवस्टीज में होगा वो भी डिफरेंट कोर्सिस के लिए Then C-U-C-E-T means Central University Common Entrance Test Education Policy 2021 की सबसे पहली पहल जो आ रही है C-U-C-E-T के अंडर 54 Central Universities कंड़क्ट कराएंगी एक Common Entrance Test जिसे सब दे सकेंगे और the big thing is C-U-C-E-T 2021 बाइस से चालू होने वाला है इसके साथ साथ इसे कंड़क्ट करवाने वाली है National Testing Agency means NTA इंडिया में जो आज का सारे एक्जाम कंड़क्ट कराती है ये computer-based test होगा जिसमें high quality aptitude पूछा जाएगा इसके अलावा quantitative ability verbal ability, logical reasoning से related question पूछे जा सकते है वो सकता है general knowledge के भी question पूछ दे The main thing is C-U-C-E-T इतना बड़ा top of the discussion town क्यों बना हुआ है इसके पीछे कुछ reason है इन 14 universities में एक university है Delhi University या DU जिसमें इंडिया के बहतरीन student बैठते है और इनका cut-out भी उतना ही high जाता है तो इस बार एक common entrance टेस्ट होने वाला है तो ये cut-off वाली raise भी खतम हो जाएगी साथ ही साथ लोगों को subjective wise में भी लोगों को जादा अराम मिलेगा ऐसे बहुत से students होते थे जिनके 95% से ज़्यादा percentage होते थे लेकिन उन्हें entrance universities में नहीं मिल पाता था अब ये शमश्या भी नहीं आएगी क्योंकि अब percentage के साथ साथ talent को भी माइने दिया जाएगा the main thing is new education policy 2021 के तहट ये अभी शुरुवात है आने वाली टाइम पे जितने भी universities हैं ये common entrance test करवाएंगी और student को उनके मन पसंद college इस entrance के तहट या इसके बाद ही मिल पाएंगे एक और important चीज की attitude इसमें पूछा जाएगा और हो सकता है साथ में subjective exam भी लिया जाए aptitude को इसलिए importance मिल रही है क्योंकि Delhi universities के साथ साथ बाकी universities road learning को बढ़ावा नहीं देना चाहते और वो चाहते हैं कि aptitude test हो और में भी साथ में subjective exam भी हो सकते हैं अब बहुत बड़ा सवाल ये उड़ता है कि 12th के percentage की क्या कोई value नहीं रह जाएगी किसी को किसी भी college में entry के लिए 12th percentage माइने नहीं रखेगा तो इसका answer है कि universities of Delhi ने भी ये चीज महसूस की कि 12th की importance कम हो जाएगी अगर common entrance के साथ हम आगे बढ़ते गए तो इसलिए उनका मानना है कि 50% weightage 12th के result का भी होना चाहिए finally बात ये है कि अगर आप Delhi universities या अच्छे universities को target लेके चल रहे हैं तो अभी से attitude preparation चालो कर दीजे और अभी नहीं कर पाए तो board exam के तुरंत बाद सुरू हो जाएगा get ready to fight